नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel में जिसका नाम है Sahitya Saundarya. Sahitya Saundarya की लघु कथा लेखन श्रृंखला के अंतर्गत आज हम पढ़ने जा रहे हैं शीर्षक पर आधारित लघु कथा। हो सकता है सीबीएसई बोर्ड के प्रश्न पत्र में शीर्षक पर आधारित लघु कथा भी पूछी जाए, तब आपको शीर्षक का अर्थ पता होना चाहिए। तो आज का शीर्षक है बोवे पेड़ बबूल का तो आम कहाँ ते खाई, अर्थात जैसा कर्म हम करेंगे वैसा ही फल हमें मिलेगा। आज हमने कांटों के बीज वाला फल बोया है, बबूल का फल, तो हमें आम खाने को नहीं मिल सकते। तो आइए सुनते हैं लघु कथा बोवे पेड़ बबूल का तो आम कहाँ ते खाई।
बोए पेड़ बबूल का तो आम कहाँ से खाए। राहुल आज इंटरव्यू देने जा रहा है। पहले चार इंटरव्यू वह दे चुका है, हर जगह से निराशा ही हाथ लगी है। आज फिर उसका इंटरव्यू है। जैसे ही वह कैबिन में गया तो देखा इंटरव्यू लेने वाला उसका कोई परिचित है। अपनी यादाश्त के चश्मे पर पड़ी धूल को साफ करके उसने याद करने की कोशिश की, किंतु उसे ठीक से याद नहीं आया। इंटरव्यू शुरू हुआ। कुछ प्रश्नों के उत्तर वह दे पाया तो कुछ प्रश्न हवा में छोड़े गए तीर की तरह उसके सिर के ऊपर से निकल गए। उससे कहा गया, आपका इंटरव्यू पूरा हो चुका है, कंपनी की ओर से जवाब में आपको मेल भेज दिया जाएगा। तभी बीच में ऊंची कुर्सी पर बैठे इंटरव्यूअर ने कहा, मिस्टर राहुल, आपने शायद मुझे पहचाना नहीं। जी सर, आपको देखते ही मुझे भी ऐसा लगा कि मैं आपको जानता हूं, किंतु मैं शशांक पंडित, तुम्हारा वही सहपाठी जिसे तुम किताबी कीड़ा कहकर चिढ़ाते थे। राहुल शर्म के मारे जमीन में गड़ा जा रहा था। शशांक ने कहा, विद्यार्थी जीवन में तुम्हारे चिढ़ाने से मैं परेशान हो जाता था, किंतु आज समझ में आया है कि विद्यार्थी जीवन ही बीज बोने का समय है। इस समय पर यदि हम चूक गए तो आजीवन हाथ मलते रह जाते हैं। आपसे मिलकर प्रसन्नता हुई शशांक सर, कहकर राहुल हवा के झोंके की तरह बाहर निकल आया। राहुल को अपनी चूक का एहसास हुआ कि विद्यार्थी जीवन में उसने लापरवाही और शरारतों में ही समय बर्बाद किया। फेल होकर जैसे तैसे दो बार परीक्षाएं देकर डिग्री हासिल की है। आज उसे बचपन में पढ़ा वह दोहा याद आ गया, बोवे पेड़ बबूल का तो आम कहाँ ते खाई।
उम्मीद करती हूँ Sahitya Saundarya की लघु कथाएं आप पसंद कर रहे होंगे। आप और किन विषयों पर लघु कथाएं सुनना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखिए। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय, नमस्कार।